आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हाय स्टूडेंट, अपने को क्वेश्चन में दे रखा है कि एक कंडक्टर है जिसका लेंथ है L, इसके क्रॉस सेक्शन एरिया का वैल्यू दे रखा है A, उसके resistivity का वैल्यू दे रखा है रो एंड उसका जो resistance है उसका वैल्यू दे रखा है R, ठीक है। तो अगर इस कंडक्टर के resistance को एक्सप्रेस करें तो what we will get, R is equals to rho L by A, ठीक है। तो this is the value of the resistance of the conductor. Okay, now हम लोगों को आगे बोल रखा है कि it is connected across a cell of voltage V, ठीक है। तो V voltage के सेल के साथ इसको कनेक्ट किया गया है। ओके, नाउ अब क्या किया गया कि इस कंडक्टर का स्पेसिफिकेशन चेंज कर दिया गया है। ओके, अब हम लोग को बोला है कि what will be the current flowing through the resistor if its length is doubled and cross sectional area is half. Okay, so जो भी हमारे पास वायर था, ठीक है, जो कि एक कंडक्टर था लेकिन स्लाइट resistor भी था, ठीक है, इसका लेंथ को हम लोगों ने डबल कर दिया एंड इसके क्रॉस सेक्शनल एरिया को आधा कर दिया, ठीक है। यानी कि जो A था इसको हम लोगों ने A बाई टू बना दिया, जो L था इसको हम लोगों ने टू एल बना दिया। ओके, सो अब जो नया resistance होगा इस मटेरियल का वो क्या होगा, तो R डैश सपोज करो ये R डैश नया resistance है। Okay, so this will be equals to rho, ये चेंज नहीं होगा, ओके, इंटू L का वैल्यू क्या हो गया, टू एल डिवाइडेड बाई ए का वैल्यू क्या हो चुका है, ए बाई टू, तो we will get four rho L by A. We can also write this as four into R, ठीक है, यानी कि four times of initial resistance, ये नया resistance का वैल्यू हो चुका है, ठीक है। नाउ सेम इस मटेरियल को V वोल्ट के बैटरी से कनेक्ट करेंगे, ठीक है, तो इस बार जो करंट होगा वो क्या हो जाएगा, तो जो करंट होगा करंट वो हो जाएगा I is equal to V divided by R। R का वैल्यू कितना है, R डैश, ठीक है, एंड R डैश का वैल्यू हम लोगों ने R के टर्म्स में कितना निकाला, फोर आर। ओके, सो ये जगह V by फोर आर, ठीक है। So this is the value of the current in the new resistor. Okay, जो अगर resistor का स्पेसिफिकेशन चेंज कर देंगे, ओके, सो उस resistor के अंदर, ठीक है, जो भी करंट होगा V वोल्ट के बैटरी से कनेक्ट करने के बाद उसका मैग्नीट्यूड इतना होगा। Okay, so this value will be our answer and अगर ऑप्शन से मैच करेंगे तो करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का option number four. Okay, I think it is clear to you. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।